जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। अड्डा 24/7 आईएएस पर आज सबसे इंपॉर्टेंट चर्चा वो है UPSC civil services mains examination का DAF 1 detailed application form को कैसे भरा जाए। मुझे पता है अगर आपने इस वीडियो को क्लिक करके खोल दिया है तो आप कहीं ना कहीं आप मेंस में सेलेक्टेड हैं या फिर आपको मेंस लिखने का मन कर रहा है। अगर आप मेंस के लिए सेलेक्टेड हैं, अगर आपको सौभाग्य मिल चुका है मेंस लिखने का, प्रीलिम्स आपका क्लियर हो चुका है, तो ये वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि वो माइनर गलती है वो ना करें। और जब आप पहली बार डैफ भर रहे हो, मान लीजिए कि आप दूसरी बार भी भर रहे हो, तो भी इस वीडियो को जरूर देखिएगा। पहली बार वाले तो जरूर देखेंगे, एटलीस्ट मुझे पता है आप लोग दो तीन वीडियो तो देखो ही देखोगे, है ना। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जहां पे मैं हाईलाइट करूंगा और आप अपने डैफ में वो करेक्ट कर सकते हैं। एक ही बार भरना होता है, सोच समझ कर भरना होता है, फिर से आपको मौका नहीं मिलेगा भरने का, तो ध्यानपूर्वक भरिएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में एक लिंक दिया है, वो आप मुझसे अगर कनेक्ट करना चाहते हैं कि फॉर्म कैसे भरा जाए, तैयारी कैसे हो, मेंस की प्रिपरेशन कैसे हो, ऑप्शनल की राय ली जाए, ऐसे की एथिक्स की राय ली जाए, तो कमेंट सेक्शन में जो लिंक है उसको आप फॉर्म को फिल करिएगा, मैं डायरेक्टली आपसे बात कर लूंगा, हम लोग डिस्कस कर लेंगे। Do not worry about it, ठीक है। लेकिन सबसे पहले कंग्रेचुलेशंस फिर से उन लोगों को जिन लोगों का प्रीलिम्स क्लियर हो गया है, अब मेंस का फॉर्म आ चुका है और दिल धक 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 बिल्कुल कर रहा होगा। और जो लोग पहली दफा ये फॉर्म भरेंगे उनके लिए तो बहुत अच्छा है। तो शुरू करते हैं हम लोग। ये आप आ जाओगे UPSC के जो वेबसाइट है, एग्जामिनेशन पे आप जब क्लिक करोगे ना, यहाँ एग्जामिनेशन पे क्लिक करोगे तो ये अपने आप आ जाएगा, एक्टिव एग्जामिनेशन हमारा, ठीक है, सिविल सर्विसेज मेंस, यहाँ पे आप जाएंगे तो ये आ जाएगा, ठीक। अब इसको आप क्लिक करेंगे DAF 1 पे तो ये नोटिफिकेशन सामने आ जाएगी। आज 10/7/2023 की नोटिफिकेशन क्या कहता है कि ये रिजल्ट जो प्रीलिम्स का 12 जून को निकला था उसी के फॉलोइंग प्रोसेस में DAF 1 है, करना है। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता ही देता हूं कि भाई देखो, लास्ट डेट जो है वो इसकी नाइनटीन, उन्नीस तारीख है, नाइनटीन सितंबर, सॉरी नाइनटीन सितंबर कह रहा हूं, नाइनटीन जुलाई है ना, सितंबर में तो एग्जाम चालू हो जाएगा। 19 जुलाई ये लास्ट डेट है और हम लास्ट डेट का इंतजार नहीं करेंगे, ठीक है। एक दो दिन आप ले लीजिए, अच्छे से स्टडी कर लीजिए, पढ़ लीजिए, समझ लीजिए, डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा कर लीजिए और फिर अगले 3 से 4 दिन में इस फॉर्म को आप फिल कर दीजिए। प्लीज, हम पुराने फिर हम मानसिकता पे नहीं जाएंगे कि लास्ट मोमेंट पे हम इसको कर रहे हैं, ठीक है। ये डैफ आपका पूरा ऑनलाइन फिल होगा और साथ ही साथ में जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब के सब ऑनलाइन फिल होंगे। 19 तारीख को मात्र 6 बजे तक आप इसको भर सकते हैं। मेंस लिखने का मौका मिला है तो प्लीज सीरियस हो जाइए और फिर इसको हम लोग कर लेंगे, ठीक है। साथ में ये ढेर सारी चीजें दी हुई हैं, किस तरीके से आपको फॉर्म भरना है, किस तरीके से नहीं भरना है, मैं अभी आपको बताता हूं इस पूरे वीडियो में, ठीक है। अब आते हैं हम लोग यहां पर आ, अपने पीडीएफ पर, ठीक है। How to fill DAF 1, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। साइमल्टेनियसली यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है हमारा लाइव जो रियल पेज दिखता है ना, जैसे आप लॉग इन करके जाओगे, रियल पेज जो दिखेगा वो कुछ ऐसा ही दिखेगा, ठीक है। मेंस का एग्जामिनेशन, आपका ऑप्शनल क्या है, ठीक है, पेपर 1 से पेपर 5 कौन से माध्यम में है, ठीक। अभी इस पर हम लोग आएंगे, मैंने पूरा कर रखा है, एक दो सारी फाइल्स इसमें लगी हुई हैं, ठीक है, घबराना नहीं है। अभी हम आते हैं इस स्लाइड पर, लेकिन सबसे पहले हम यहां पर आते हैं इस स्लाइड पर। ये जो हमारा आ, एक डैफ का फॉर्म है, सैंपल है, जैसे कोई डैफ फिल कर लिया तो यहां पर वो सैंपल है, ठीक। दूसरी चीज और बता देता हूं मैं आप लोगों को, UPSC सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव में दोस्तों, हम मैंने स्पेसिफिकली मैंने मेंटोरशिप का एक इनिशिएटिव उठाया, पर्सनल मेंटरशिप, ठीक है, जिसका नाम है यहां पे सलाह मैंने रखा है। सलाह उन एस्पिरेंट्स के लिए है जो सिविल सर्विसेज की तैयारी करते वक्त बहुत सारी दुविधाओं में आते हैं, emotional crisis, crisis of conscience, समझ में नहीं आता कि किस तरीके से हम पॉलिटी पढ़ें, ज्योग्राफी पढ़ें, हिस्ट्री पढ़ें। तैयार तो मेरा सब कुछ है, लेकिन वो डायरेक्शन चाहिए, वो चैनल चाहिए। अर्जुन को सब कुछ आता था, सबसे ज्यादा ताकतवर थे, सबसे ज्यादा शस्त्र थे, लेकिन कुरुक्षेत्र के मैदान में वो डायरेक्शनलेस हो गए थे कि करें क्या। यही एक डायरेक्शन मैं आप लोगों को सलाह के जरिए देना चाहता हूं। आप लोगों को यहां पे एनरोल तो करना ही होगा, क्योंकि अगर मैं फ्री में आप लोगों को कुछ करूंगा तो आप लोग वैल्यू नहीं करेंगे, फिर 10 जगह और आप चैनल्स पे जाएंगे। तो थोड़ा सा अपना आप कुछ भी मेरे पास रख दीजिए गुरु दक्षिणा के नाम पे, और 12 महीने के लिए आप लोग मेरे साथ मेंटरशिप करिएगा, जहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे आधे आधे घंटे कॉल पे किस तरीके से हम एग्जामिनेशन को क्रैक करें, ठीक है। साथ ही साथ रॉब 2.0, रॉब 2.0 आने वाला है कब? आ, हमारा वेंसडे को हमारा उद्घाटन है रॉब 2.0 का, आप लोग जरूर आइएगा शाम को 6 बजे, ठीक। अब हम चलते हैं यहां पर ये एक सैंपल है, ठीक, सैंपल मैंने ले रखा है। यहां पर सबसे पहले क्या कर रखा है, रोल आरआईडी, registration आईडी आपको भरनी है, उसके बाद Roll Number, कुछ कुछ चीजें जो हैं, जो हमारा ओटीआर है ना, ओटीआर जो आप UPSC के वेबसाइट पे वो बेसिक इंफॉर्मेशन भर देगा, जो जो आपने ओटीआर में भरा हुआ है वो वो बेसिक इंफॉर्मेशन इसमें ऑलरेडी फिल हो जाएगी ऑटोमेटिकली। यही फायदा होता है ओटीआर का। लेकिन कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन होगी जो कि आपको भरना पड़ेगा, ठीक। और वैसे हमारा ये जो पूरा है ना DAF, DAF 1, वो कुछ छह कॉलम्स में डिवाइडेड है, ठीक है। एक पर्सनल डिटेल, एक एजुकेशनल डिटेल, एक पेरेंटल इनकम, एक certificate है हमारा, फिर अपलोड करके और वो करना, और मेरे ख्याल से एक और चीज है मैं भूल रहा हूं, अभी बता दूंगा इसमें आएगा क्या आएगा, ठीक है। तो यहां पर आपको date of birth, age relaxation, ठीक है, उसके बाद फिर पोस्ट, सिटी, डिस्ट्रिक्ट कोड, याद रखिएगा जो भी आप यहां भरेंगे वो आपके डॉक्यूमेंट से सब मैच होगा, है ना, सब कुछ डॉक्यूमेंट्स पे मैच होगा तभी यहां पे आप भरेंगे, हवा में कुछ नहीं भरेंगे। और यहां से आपके जो स्थान है, आपका प्लेस है यहां पर, वहीं से आपके बाद में इंटरव्यू में भी सवाल पूछे जा सकते हैं कि भाई कहां से आए हो, क्या नाम है, क्या करते हो, ठीक है। साथ में आ गया कम्युनिटी आ गया, ठीक। कम्युनिटी में आप क्या भरेंगे भाई, जो जनरल कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस, आप एस सी, एस टी, वो सब भरेंगे, ठीक है। Name of the caste as mention of the community certificate, ठीक है, राजस्थान से ये आए हैं, ठीक, ये नॉन क्रीमी लेयर में है, ठीक। यहां पर एक और क्वेश्चन आया है कि मतलब क्या है, Sikh Jain Buddhism government minority से हैं, इन्होंने लिखा है नहीं। If yes then minority name, इन्होंने कहा नहीं हम माइनॉरिटी से नहीं हैं, ठीक है। इन इन्होंने डिटेल दिया है, in case you are an OBC candidate, OBC non creamy layer certificate based on the income, तो इन्होंने यहां पर डिटेल में दिया है, ये ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, नॉन क्रीमी लेयर में ओबीसी, तो इन्होंने यहां पर डिटेल में यहां पर दे रखा है। अगर आप भी इस कैटेगरी से होंगे तो देंगे, अगर जनरल होंगे तो सिर्फ यहां पे जनरल लिखा जाएगा, ठीक है। अब हम लोग आते हैं तीसरे पे, ठीक है। तीसरा भी हमारा फिजिकल डिसेबिलिटी से रिलेटेड है, आप इसको पढ़ लेना आराम से, अगर नहीं है तो छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं। डेफिनेटली अगर आप फिजिकली चैलेंज अनफॉर्चुनेट नहीं होंगे तो छोड़ देना इसको, ठीक। अब हम आते हैं कि whether you whether such recommendation was basis on certificate of, मतलब अगर आपने फिजिकल डिसेबिलिटी में यस कर दिया तो ये सब आपको चीजें भरनी पड़ेंगी, डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, ठीक है।
चॉइस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर आपको भरना पड़ेगा यहाँ पे कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ होना चाहिए, तो वो देखिए कि आप कहाँ सहज हैं, ज़्यादा आसपास कहीं और, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बहुत ज़्यादा दूर ट्रैवल ना करना पड़े, बेस्ड ऑन योर सर्कमस्टांसेस, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि लैंग्वेज क्या रहेगा, डू यू हेल फ्रॉम जो नागालैंड, मिजोरम, इन्होंने लिखा है नहीं, ठीक है। फिर उसके बाद मीडियम पूछा गया है इनसे कि भाई मीडियम क्या है, इन्होंने लिखा है पेपर ए जो है लैंग्वेज का ये हिंदी में देंगे, इनका ऑप्शनल सब्जेक्ट इन्होंने पूछा गया है तो इन्होंने लिखा है मैथमेटिक्स, ठीक है। इन्होंने लिखा है कि पूरा लैंग्वेज जो पेपर है हमारा, पेपर वन टू थ्री फोर, ठीक है, वो सारा पेपर ये इंग्लिश में देंगे, अपना ऑप्शनल भी इंग्लिश में देंगे, ठीक है। इंडियन लैंग्वेज पेपर में इन्होंने हिंदी लिख रखा है और इस वाले में बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं। हिंदी, अम, जितने भी बाईस लैंग्वेज है ना हमारे शेड्यूल में, हिंदी, इंग्लिश, मैथिली, संताली, संस्कृत सब आता है इसमें, तो आप वो सेट कर सकते हो। बाकी का इन्होंने मीडियम इंग्लिश रख रखा है। आगे इन्होंने एक और चीज लिखा है कि इंटरव्यू का माध्यम क्या होगा। याद रखिएगा, आप यहां पे जो भी माध्यम लिखेंगे वही माध्यम आपके इंटरव्यू में भी आएगा, ठीक है, कि आप हिंदी माध्यम से हैं, इंग्लिश, इंग्लिश माध्यम से इंटरव्यू देना है आपको, ठीक। अब हम आते हैं स्लाइड थोड़ा सा ऊपर, यहां पे पूछ रखा है इंडियन, मतलब आपके पिताजी का क्या नाम है, आपके पिताजी कौन से सर्विस में है, आपकी माताजी कौन से सर्विस में है। यहां से भी आपको, अ, जो हमारा इंटरव्यू है उसमें सवाल आ सकता है। पिताजी का पूछा है, इन्होंने लिखा है एलडीसी, मतलब लोअर डिवीजन के क्लर्क हैं, तो ये हम थोड़ा सा ध्यान से भरेंगे क्योंकि यहां से क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। पापा से आप पूछ लीजिएगा और पापा के बारे में आप और अच्छे से जान लीजिएगा, ठीक है। अब हम आते हैं और उसके बाद फादर का प्रेजेंट एड्रेस क्या है, उनका पोस्ट एड्रेस क्या है, मदर का एड्रेस क्या है, ठीक है। District to which your mother originally belongs, आपकी माताजी कौन सी डिस्ट्रिक्ट की ओरिजिनली बिलोंग्स करती हैं, तो भाई बिलोंग्स नहीं <laughs> होगा, बिलोंग होगा, ओके। अम, तो ये यहां से क्वेश्चन आ सकता है। एक ये भी है कि आपके परिवार ने कोई प्रॉपर्टी, लैंड वगैरह पोजेस कर रखा है, तो यहां आप मेंशन करेंगे, क्या है भाई वो आप मेंशन करेंगे, ठीक है। अम, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के लिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है ताकि आप, अ, सब्सटैंशिएट कर सकें, प्रूव कर सकें, ठीक है। अब देखिए यहाँ तो ऑलरेडी, अ, आपने DAF 1 में तो आप भरते ही हैं अपने स्कूल के, ट्वेल्थ के, ग्रेजुएशन के, कितना ये ऑटोमेटिकली फिल हो भी आ सकता है, नहीं भी होगा तो आपको यहाँ फिल करना पड़ेगा। यहाँ पूछ रहा है पंद्रह क्वेश्चन पे कि have you ever been employed, कहीं पे आपने जॉब की है, ठीक है, नो, इन्होंने नो कर दिया है। अगर आप यस करेंगे तो एक और टैब नीचे खुल कर आ जाएगा।
साथ में have you been debarred from UPSC, तौबा <laughs> ऐसा है, पहले ही मना कर देंगे आपको कि भाई चलो निकलो यहाँ से, ठीक है। तो no definitely. Whether have you applied for UPSC examination इससे पहले, तो ये जो शख्स हैं इन्होंने पहले लगभग 1 2 3 4 5 6 एग्जामिनेशन दे रखा है UPSC का, ठीक है। तो यहां से भी आपको इंटरव्यू में क्वेश्चन फंस सकता है, UPSC में इतनी बार आपने दे दिया, क्या आपको लगता है पंचवर्षीय योजना है और कुछ नहीं करते, जॉब भी नहीं करते, तो बहुत सारी चीजें यहां से डेवलप हो सकती हैं, ठीक है। जैसे इन्होंने, अम, इंटरव्यू में भी अपेयर हुए हैं, एक 4 बार इंटरव्यू दे चुके हैं, अपीयर्ड फॉर एग्जामिनेशन और कहीं पे हुआ नहीं है, है ना। तो 3 बार सिविल सर्विसेज के लिए, एक बार, अ, फॉरेस्ट सर्विसेज के लिए, 2 बार दे रखा है। आपसे भी पूछा जाएगा इन केस अगर आपने भी कर रखा होगा तो, ठीक है। ये इंफॉर्मेशन then यहां पे रेलेवेंट आ जाती है। अब यहां पर आता है हमारा, अ, हाँ, have you ever accepted allocation to service post. For example जैसे, अ, ऑफिसर होते हैं आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, या फिर आपको मान लीजिए कि ला-, 2022 में आपको कुछ मन पसंदीदा रैंक नहीं मिली है, आप फिर से री एग्जामिनेशन दे रहे हैं, तो फिर आप बखूबी समझते हैं इसको, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। वो सारी डिटेल यहां तक यहां पर फिल होगी, ठीक है। फी पेमेंट डिटेल, ये फिर आपका ट्रांजैक्शन डिटेल है। डिटेल ऑफ फी पेमेंट 200 रुपए उनके लिए हैं जो कि भाई, अ, एग्जामिनेशन करेंगे, उनके लिए डिटेल आप आराम से देख लेना, भर लेना, ये तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। और ये हमारा डिक्लेरेशन बाय दी कैंडिडेट कि भाई, अ, मैंने डिटेल Application Form को भरा है, मैंने रूल 3 को पढ़ा है, क्या है एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूरा प्रिस्क्राइब्ड है मेरा, और I have rule, uh, read rule 19 of civil services examination 2021 published in part 1 gazetted, इतना मैंने समझ रखा है। क्या है ये रूल, uh, 19, आप एक बार डाउनलोड कर लेना ब्रोशर, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अ, आप फिर यहाँ पे, यहाँ पे आके आके डिक्लेरेशन करोगे, ठीक। ये रहेगा आपका पूरा DAF का, अ, डिटेल्ड फॉर्म। अब हम आते हैं इस पे। तो ओरिजिनली जब आप login करोगे ना, मतलब कंप्यूटर पे जब अपना login करोगे तो यही पेज निकल के आएगा, candidates are advise to refer instruction filling up DAF 1, ठीक है। तो मैंने आपने देखा था शीट पे लिखा हुआ था कि आप नागालैंड मिजोरम से हैं, आप नहीं लिखेंगे, आप डेफ हैं, आपके पास कोई ऐसी पी मतलब फिजिकली डिसेबलिंग वाली वो है क्वालिटी तो भाई नहीं। अम, पेपर लैंग्वेज पेपर आपका हिंदी माध्यम है, कुछ लोग इंग्लिश भरते हैं, कुछ लोग तमिल तेलुगु भरते हैं। ऑप्शनल आपका क्या है, जहां इसमें फिलोसफी लिखा है किसी ने, आप अपना ऑप्शनल लिखिएगा, ठीक। बिल्कुल सेम जैसे कि मैंने कहा है, select interview medium test, Hindi English कौन सी भाषा में, ऑलराइट। अब हम आते हैं थोड़ा सा इधर, अ, नेक्स्ट स्लाइड में क्या है भाई? नेक्स्ट स्लाइड में स्कूल, मतलब आपके स्कूल का, कॉलेज का और फिर ग्रेजुएशन, सेम चीज, यही स्लाइड आपको दिखेगी जो मैंने अभी आपको बताया है। ग्रेजुएशन डिग्री वगैरह सब कुछ ऑनलाइन है, आप तुरंत फटाक से भर सकते हैं। अगर कुछ रूल्स समझ में नहीं आ रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वाइड सिक्स रूल क्या कहता है, आप वो देख सकते हैं, ठीक। अब उसके बाद जो मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था कि आप ध्यान से ये चीज पढ़ेंगे, देखिए प्रोफेशन ऑफ पिताजी, पेरेंट्स, गार्जियन, जो भी प्रोफेशन है, किस डिस्ट्रिक्ट में है, स्टेट में है, ठीक है। कहीं कहीं पे सिर्फ आपको टैब सेलेक्ट करना है, कहीं पे आपको टाइप भी करना है, ठीक है। आराम से डिटेल में पढ़ के आप भरिएगा। यहां पर देखिए जो मैंने आपसे कहा था कि फॉर्म भरते वक्त कितना अटेम्प्ट दिया है। अगर मान लीजिए कि आपने 2021 का, 2020 का, 19 का दिया है, तो आपको ईयर और Roll Number मेंशन करना पड़ेगा। यहां पर दे रखा है, अगर आपको ईयर Roll Number नहीं पता है तो आप सिंपली जीरो एंटर कर दीजिए, पता चल जाएगा, वो ले लेगा आपके नाम से और आपके बाकी चीजों से, ठीक है। वही सर्विस के बारे में पूछ रखा है, ठीक है। आ, ये देखिए, ये वाला जो पेज है वो रेलेवेंट होता है काफी। आप सब कुछ कर लेंगे तो फिर अब आप फॉर्म्स को अपलोड करेंगे, ठीक है। जैसे आपके क्रीमी लेयर वाला फॉर्म हो गया, ईडब्ल्यूएस वाला क्लेम हो गया, तो वो आप फाइल को अपलोड करोगे, ठीक है। साथ में आप बर्थ certificate अपना अपलोड करोगे, साथ में आप अगर आप पीडब्ल्यूडी फिजिकली डिसेबल्ड हो तो उससे रिलेटेड चीजें अपलोड करोगे, ठीक है। और आपकी educational qualification, graduation, post graduation, वो फाइल अपलोड करोगे, आधार कार्ड, फोटो अपलोड करोगे आप, ठीक है। क्या करना है आपको भाई, पहले आपको डॉक्यूमेंट को सब एक जगह करना है, उसके बाद सब धीरे धीरे अपलोड करना है, फटाफट फटाफट फटाफट। PDF so created must be password protected, grey scale convert separate एक एमबी, ये सब थोड़ा टेक्निकल चीज है, थोड़ा हमें प्रॉब्लम आता है फर्स्ट टाइमर्स जो लोग होते हैं, लेकिन डोंट वरी अबाउट इट, हो जाएगा, है ना। कोई भी डाउट आएगा तो हम हैं, कमेंट सेक्शन में डिटेल में मेंशन किया हुआ है, मैं हूं और आगे बढ़ूंगा आपके साथ, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है भाई हमारी मेंस की जो स्ट्रैटेजी है, क्या रहेगी मेंस की स्ट्रैटेजी, कैसे हम अच्छा स्कोर करें ताकि अगर हल्का सा इंटरव्यू में लड़खड़ाएं भी, अगर हमें 160 नंबर इंटरव्यू में मिल रहा है तो मेंस का स्कोर इतना अच्छा होना चाहिए कि मुझे टॉप 200 में तो जगह मिल ही जाए। अब उसके लिए क्या करना है, किस तरीके की स्ट्रेटजी करनी है, ये सबसे क्रूशियल टाइम है, जुलाई का महीना, कर लो। और आंसर इवैल्यूएट कैसे करें, आंसर किस तरीके से लिखें, कीवर्ड्स है, किस तरीके से हम, अब मेरा आंसर सामने वाले के आंसर से अलग कैसे हो सकता है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे जब आप नीचे फॉर्म भर देंगे उसमें, ठीक है। साइमल्टेनियसली अगर आप रेकमेंड करना चाहते हैं हमारे इस बैच को, सिविल सर्विसेज के बैच को 2024 के लिए, तो आप रेकमेंड कर सकते हैं जो हमारा 2024 का प्रीलिम्स पूरा बैच है नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर के लिए, तो आप रेकमेंड कर दीजिए। और जय हिंद नाम का कोड है, जिसको भी आप रेकमेंड करेंगे आप ये बता दीजिएगा कि भाई मैक्सिमम डिस्काउंट यहां से मिलेगा और ये कोर्स रहेगा। ठीक है, सिद्धार्थ भैया का ये एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और डाउट कमेंट पे मेंशन कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद।